नमस्कार मित्रों, RAJASTHAN CLASSES YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। मैं बी आर कुमावत आज आपके लिए वो प्रश्न राजस्थान सामान्य ज्ञान के वो अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं दोस्तों, जो BSTC 2019 में पूछे गए प्रश्न पत्र में से है। जो 2019 का बीएसटीसी का प्रश्न पत्र था उसके अंदर जो rajasthan gk के मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न थे वो है जो आज आपके लिए लेकर आ गया हूं दोस्तों। हल सहित है जो लेकर आया हूं वो आपने पहले नहीं देखे तो वो जरूर है जो आज देखिएगा दोस्तों। पिछली जो परीक्षा हुई थी 26 मई 2019 को, वो क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। अगर आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उस परीक्षा से संबंधित गत वर्ष के प्रश्न पत्र को सॉल्व कर बहुत ही आवश्यक है दोस्तों। सॉल्व करना बहुत आवश्यक है। यदि आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें या पीटीटी कर रहे हो या बीएसटीसी कर रहे हो या पुलिस की कर रहे हो, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हो तो पिछले जो प्रश्न पत्र हैं उसको सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इसलिए जो आपको आज है जो आपके लिए लेकर आ गया हूँ ये गत वर्ष का प्रश्न पत्र जो 2019 का। दोस्तों मैं कोशिश करूंगा 2008 तक है जो सारे प्रश्न पत्र आपके समक्ष है जो मैं पेश करूंगा, आप सब है जो प्रश्न पत्र देख सकेंगे, केवल rajasthan gk के और हिंदी के। दोस्तों मैं कोशिश सभी की करूंगा, लेकिन हिंदी और rajasthan gk के है जो आपको इस सिलेबस के मैं आपको बता ही दूंगा ये प्रश्न पत्र। और आपको दोस्तों ये भी क्लियर हो जाएगा कि, कि हमें किस प्रकार के टॉपिक पर ध्यान देना चाहिए और कौन से ऐसे टॉपिक है जिन्हें हमें इग्नोर करना चाहिए और उस पर ज़्यादा फोकस करने की भी आवश्यकता ना हो। दोस्तों गत वर्षों के प्रश्न पत्र सॉल्व करने से आपको परीक्षा का पैटर्न भी समझ में आ जाएगा और साथ ही संबंधित परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं उस प्रश्नों की प्रकृति का भी आपको ज्ञान हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी है जो क्विज आज की। और दोस्तों ये है जो 50 क्वेश्चन है, कितने 50 क्वेश्चन, यदि हो सके तो आप फटाफट है जो जवाब जरूर देवे, साथ ही साथ में इसके साथ में जो आपको टाइम भी दिया जाएगा। इक्यावन से 100 नंबर तक क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। इक्यावन से 100 नंबर मतलब कि कुल 50 क्वेश्चन है राजस्थान सामान्य ज्ञान के, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। पहली क्वेश्चन है, चरी लोक नृत्य किस संप्रदाय से संबंधित है? दोस्तों यहाँ पर है जो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चरी लोक नृत्य जो है बी ऑप्शन सही जवाब होगा, गुर्जर संप्रदाय से संबंधित है, गुर्जर जाति से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 52 नंबर, कौन सा लोकगीत ऊंट की एक सजावटी तार को तैयार करने के एक अबोध सौंदर्य का वर्णन करता है? दोस्तों इसका सही जवाब है जो कौन सा हो जाएगा, यदि आपने आभूषण पढ़े हैं तो आपको है जो फटाफट है जो आंसर आ जाएगा, बिल्कुल ए ऑप्शन सही है जिन्होंने ए ऑप्शन चुना। दोस्तों है जो अपन क्विज है जो फटाफट पढ़ेंगे क्योंकि जल्दी में, इसलिए कि ये है जो 50 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो है इसमें से भी कोई क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। तो दोस्तों कोई फिक्स नहीं है और आप है जो ज़रूर है जो इस क्विज को कंप्लीट देखना और आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। और बेल प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको है जो जब भी हम यहाँ से वीडियो अपलोड करें आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और यदि आप बीएसटीसी और पीटीटी की तैयारी करते हैं तो आपको श्योर है कि इस प्रकार के चैनल को आपको सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि आपको है जो दोनों समय मॉर्निंग इवनिंग में लाइव क्लासेज मिल सके। और दोस्तों हैंड रिटर्न है जो नोट्स भी आपको मिलेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, जो रामबाण साबित तो होंगे एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट है, बीकानेर में कौन सा मेला लगता है दोस्तों? इनमें से केला देवी, रामदेवरा, चंद्रभागा या कोलायत। दोस्तों बीकानेर में कौन सा लगता है? बिल्कुल डी ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन कोलायत है। और केला देवी कहाँ लगता है दोस्तों? करौली में लगता है। रामदेवरा कहाँ पर लगता है दोस्तों? रामदेवरा जो कि जैसलमेर में लगता है। और चंद्रभागा कहाँ पर लगता है दोस्तों? तो ये है जो झालरा पाटन में लगता है। तो कोलायत है जो ये बीकानेर में लगता है दोस्तों, आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है कि माउंट आबू के करीब कौन सी नदी बहती है? इसके करीब में कौन सी नदी, नदियों से संबंधित दोस्तों एक वीडियो बना रखी जो कि ट्रिकली है, उसमें जो सारी नदियां हैं जो इंक्लूड करने की कोशिश की है और हो सकेगा तो नदियों से संबंधित है जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भी है जो लेकर आऊँगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें जो सही ऑप्शन है जो क्या हो जाएगा? बिल्कुल सी ऑप्शन हो जाएगा, पश्चिमी बनास है जो ये है जो माउंट आबू के करीब है जो निकलती है, बहती है। चलिए नेक्स्ट जो है क्वेश्चन है पचपन नंबर, जोधपुर के किस नृत्य रूप को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलती है? दोस्तों मैं चाहूँगा कि आपका ज़्यादा समय खराब ना हो और केवल rajasthan gk के क्वेश्चन है पचास क्वेश्चन, तो दोस्तों आपको इसका है जो सिलेबस का भी पता चल जाएगा ये पढ़ने के बाद कि कहाँ से किस टॉपिक से कौन से क्वेश्चन किस प्रकार के क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है जो क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल घूमर है जो सही जवाब हो जाएगा। जोधपुर के किस नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली? घूमर नृत्य को मिली। चलिए नेक्स्ट है, बात करते हैं राजसमंद में कौन सा किला स्थित है। दोस्तों राजसमंद में जो किला है वो कौन सा स्थित है? चलिए तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कुंभलगढ़ जो किला है ये राजसमंद में हाल में वर्तमान में स्थित है। जूनागढ़ किला कहाँ पर है दोस्तों? बीकानेर में। तारागढ़ किला कहाँ पर है दोस्तों? अजमेर में है, ठीक है। तारागढ़ कहाँ है? अजमेर में। जूनागढ़ बीकानेर में। चलिए जूनागढ़ किला तो बीकानेर में, लेकिन जूना महल कहाँ पर स्थित है? जूना जो महल है ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों बिल्कुल जिन्होंने बी ऑप्शन चुना ये है जो आपको जल्दी जल्दी आंसर देने दोस्तों, ठीक है। समय है जो कम है जो इसमें ले रहे हैं। और इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठावन नंबर पर कि जोधपुर के घरों में प्राय कौन से रंग के घर दिखते हैं? चलिए इसका सही जवाब हो जाएगा बिल्कुल डी ऑप्शन, जिन्होंने डी ऑप्शन चुना नीला कलर है जो दिखता है।
चलिए नेक्स्ट है Thar express, Thar link express एक अंतर्राष्ट्रीय रेलवे जो जोधपुर को कराची पाकिस्तान से जोड़ता है। भारतीय सीमा में कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसका नाम है रेलवे स्टेशन का, वो कौन सा है? बिल्कुल दोस्तों सही जो जवाब है जो खोखरापार होगा या मुनाबाव या बालोतरा या आप फिर बाड़मेर। तो दोस्तों मुनाबाव है जो ये रेलवे स्टेशन है जो इन सीमा को जोड़ता है। कौन सा शहर मसूरिया मन मलमल नामक महीन मलमल के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों सही है जो जवाब कौन सा हो जाएगा यहाँ पर 60 नंबर का सही जवाब बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन कोटा है जो मसूरिया मलमल नामक महीन मलमल के लिए प्रसिद्ध है। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय राज्यों में राजस्थान किसका सबसे बड़ा उत्पादक है? भारतीय राज्यों में राजस्थान किसका सबसे बड़ा उत्पादक है? दोस्तों इसके लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, क्या हो जाएगा? डी गवार है जो सही जवाब हो जाएगा। जस्ता की खान कहाँ पाई जाती है? दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं। जस्ता की खान है जो कहाँ पाई जाती है? तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा जावर में। जस्ता की खान है जो जावर में पाई जाती है। कहाँ पर? जावर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। और ये खेतड़ी है जो ये कहाँ पर है? झुंझुनू में, जहाँ पर तांबे की खान है। और सांभर है जो जयपुर में है दोस्तों, ठीक है। और भीलवाड़ा है जो वस्त्रों की नगरी कहलाती है। नेक्स्ट है तिरसठ नंबर क्वेश्चन है जो राजस्थान उच्च न्यायालय में स्वीकृत न्यायाधीशों की संख्या है जो क्या है फिलहाल? तो दोस्तों ये जो प्रश्न है जो पिछली भर्ती पिछली BSTC exam में पूछा गया है और इसका है जो सही आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा, 50 है जो न्यायाधीशों की संख्या है जो स्वीकृत की गई है उच्च न्यायालय में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं चौसठ नंबर क्वेश्चन का, अलवर जिले में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो अलवर जिले में है? दोस्तों इसका सही जवाब है जो कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? सवाई माधोपुर में। ताल सापर कहाँ पर है दोस्तों? चूरू में। सवाई माधोपुर में और चूरू में, ठीक है। अच्छा, अलवर जिले में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? सरिस्का अभ्यारण्य है। मेहरानगढ़ किले के संस्थापक कौन है, निर्माता कौन है? दोस्तों सही जवाब है जो क्या हो जाएगा? बिल्कुल सभी को पता होना चाहिए, राव जोधा है जो। यदि आप परीक्षा की तैयारी करते हैं और तो दोस्तों आपको याद होना चाहिए मेहरानगढ़ किले के संस्थापक का नाम है जो राव जोधा है। चलिए आगे बात करते हैं। 2018 के हालिया सर्वेक्षण में कौन से दो रेलवे स्टेशनों को भारत के स्वच्छतम स्टेशनों में ए वन ए श्रेणी में सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ है?
दोस्तों आपको ये पीडीएफ भी मिलेगी लेकिन टेलीग्राम पर मिलेगी। यहाँ पर है जो दोस्तों नामुमकिन है, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर दीजिए, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ये है जो सभी की आपको वहाँ पर पीडीएफ मिलेगी। दोस्तों कोशिश करूंगा कि पीडीएफ तो आपको हर पूरे है जो सिलेबस की देने की कोशिश करूंगा। 2019 का पूरा पेपर है जो मैं पीडीएफ में आपको दे दूंगा, जो कि टेलीग्राम पर अपलोड हो जाएगी, तो वहाँ पर है जो आप ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, 2018 के हालिया इसका है जो आंसर है जो क्या हो जाएगा दोस्तों, सही जवाब बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा, जोधपुर और मारवाड़। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान में सबसे लंबी दूरी तय करता है? दोस्तों ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, एन एच बासठ है जो सबसे लंबी दूरी तय करता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जयपुर से नई दिल्ली को जोड़ता है? राष्ट्रीय राजमार्ग है जो जयपुर से नई दिल्ली तक जोड़ता है, तो दोस्तों एन एच अठारह है जो सही, अड़तालीस है जो सही जवाब हो जाएगा आपका इसमें बी ऑप्शन। सीताराम वन्य जीव अभ्यारण्य में पर्यटकों की एक रुचि का स्थान लखिया भाटा है, उसके आकर्षण का कारण क्या है? दोस्तों कारण बताना है इसके अंदर आपको, और लखिया भाटा का जो कारण है, रुचि का जो स्थान है, और सी ऑप्शन सही जवाब होगा आपका इसके अंदर, मतलब कि प्रागैतिहासिक पत्थर पर नक्काशी के लिए ये प्रसिद्ध है। राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है दोस्तों? इस प्रकार की ये है जो विस्तार का स्थिति एवं विस्तार का क्वेश्चन है। राजस्थान का सबसे छोटा जिला जो है कौन सा है? बिल्कुल इसके अंदर ऑप्शन भी दे रखा है, ए ऑप्शन है जो ऑप्शन रह गया है दोस्तों, ए ऑप्शन सभी को पता होना चाहिए। और सबसे बड़ा जो जिला है वो कौन सा है दोस्तों? बड़ा जिला है जो जैसलमेर है, ठीक है, आपको याद रखना है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का सबसे कम आबादी वाला जिला कौन सा है? दोस्तों सबसे कम आबादी वाला जिला 2011 की जनगणना के हिसाब से, तो डी ऑप्शन सही जवाब है दोस्तों, इनमें से जैसलमेर है जो सही जवाब हो जाएगा। किस वर्ष राजस्थान नहर को इंदिरा गांधी नहर के रूप में पुनः नामकरण किया गया? तो दोस्तों किस वर्ष, तो डी ऑप्शन सही जवाब है जो सही हो जाएगा। उन्नीस सौ चौरासी में राजस्थान नहर को इंदिरा गांधी नहर के रूप में पुनः नामकरण किया गया। इससे पहले जो ये राजस्थान नाम है जो था इसका राजस्थान नहर नाम, उसके बाद जो इंदिरा गांधी नहर के रूप में परिवर्तित किया गया। तिहत्तर नंबर पे यह है, निम्नलिखित में से किस वृक्ष प्रजाति का प्रयोग उर्वर क्षेत्रों को बंजर होने से रोकने एवं आगे बंजर होने की रोकथाम के प्रयोजन से नहीं किया गया? दोस्तों बड़ा क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़ें और इसका जो सही जवाब है जो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, गुलमोहर है जो सही उत्तर होगा आपका इसके अंदर। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रकार जो आपको याद रखने हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काबीना, काबीना मंत्री श्री प्रमोद भाया के अधीन कौन सा विभाग है? ये उस समय का प्रश्न है दोस्तों, जो करंट जीके का भी मान सकते हैं आप। काबीना मंत्री श्री प्रमोद भाया के अधीन कौन सा विभाग है? तो साथियों इसका है जो सही जवाब है जो खनन एवं गोपालन, सी ऑप्शन सही जवाब होगा, खनन एवं गौपालन है जो सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों पूरा है जो ये वीडियो कंप्लीट देखना ताकि आपके है जो क्लियर हो जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं और किस टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों ये तो 2019 का पेपर है, 2018 का भी डालेंगे इस यूट्यूब चैनल पर, 2017 का भी अपलोड करेंगे, 2016 का भी करेंगे। कुल 2008 से लेकर आज तक के क्वेश्चन सभी है जो प्रश्न पत्र है जो हल करने की अपन कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आप चैनल पर है तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको है जो सारे प्रश्न पत्र हल हुए मिलेंगे और आपको है जो अच्छी तैयारी है जो आपकी हो ही जाएगी। और बाकी है जो सुबह शाम है जो इसके अलावा प्रश्न पत्रों के अलावा है जो सुबह शाम मॉर्निंग इवनिंग में लाइव है जो क्लास अपडेट होती ही है, जो कि हाथों से लिखे हुए नोट्स के आधार पर। चलिए इसका है जो सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्यालय जयपुर में कितने मंडल है? जयपुर में कितने मंडल है दोस्तों? बिल्कुल डी ऑप्शन सही जवाब है, 4 मंडल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के माननीय मुख्य सचिव कौन है? उस समय जो माननीय मुख्य सचिव थे वो कौन थे? बिल्कुल ए ऑप्शन, बिल्कुल दोस्तों उस समय जो थे देवेंद्र भूषण, देवेंद्र भूषण गुप्ता थे। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान की विधानसभा में वर्तमान विधानसभा का कौन सा क्रमांक क्रमवाचक आता है? तो दोस्तों इसका है जो सही जवाब आपका होगा डी ऑप्शन, बिल्कुल व्याख्या के साथ भी बता रखा है इसमें। राज्य की 15वीं विधानसभा के चुनाव दिसंबर 2018 में हुए, जिसमें कांग्रेस के अशोक गहलोत के नेतृत्व में सरकार बनाई गई। और ये है जो हुई थी वो कौन सी हुई थी? 15वीं हुई थी विधानसभा का चुनाव। और सबसे पहले विधानसभा चुनाव कब हुए थे दोस्तों? तो आपको याद रखना 1952 में हुए थे, ठीक है, राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट है, राजपूताना में कौन सा एकमात्र गैर राजपूत गढ़ है जो शक्तिशाली किलों में से एक तथा जिसने बार बार हुए हमलों को झेला, वह है जो किला है वो कौन सा किला है दोस्तों? बिल्कुल सही है जो जवाब है क्या हो जाएगा? भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग, बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा इसके अंदर। वह जहां जाट वंश का शासन था, किसका था? जाट वंश, जो कि सूरजमल जो थे वे भी वहीं के शासक थे, महाराजा सूरजमल। लोहागढ़ किला जो कि भरतपुर में और जाट वंश का शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने किस वर्ष चित्तौड़गढ़ पर कर्ज कब्जा किया था? दिल्ली के सुल्तान जो था अलाउद्दीन खिलजी, किस वर्ष चित्तौड़गढ़ पर कब्जा किया था? दोस्तों इसका जो सही जवाब है जो क्या हो जाएगा?
बिल्कुल बी ऑप्शन सही हो जाएगा, 1303 में किया था, बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, जिसमें जो चित्तौड़ पर यह साका हुआ था, चित्तौड़ का प्रथम साका भी हुआ था 1303 में, ठीक है। तो आपको है जो याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी लंबी है। अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है ये कितनी लंबी है राजस्थान की कुल? तो दोस्तों है जो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा है कुल, तो इसके अंदर है जो इस प्रकार से पूछा गया कि 900 से 1000 या 1000 से 1100 या 1100 से 1200 या 1200 से, तो इस प्रकार जो इसका बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। 1070 किलोमीटर है अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ठीक है। तो इस सीमा की वास्तविक जो लंबाई 1070 किलोमीटर है जो पाकिस्तान से लगती है। इसे रेड क्लिप रेखा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रेड क्लिप सीमा भी कह सकते हैं, रेखा या लाइन भी कह सकते हैं। और दोस्तों है जो ये 1070 है जो परफेक्ट है जो है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अलगोजा किस तरह का वाद्य यंत्र है? अलगोजा जो वाद्य यंत्र है ये किस तरह का है, किस प्रकार का है? तो इसका है जो काष्ठ वाद्य है, बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल काष्ठ वाद्य है, ठीक है। ऐतिहासिक दृष्टि से राजस्थान की कौन सी जनजाति योद्धा और प्रवीण धनुर्धर थी? धान का, भील, गरासिया या भागलिया? तो दोस्तों इसका है जो आप सभी को पता होना चाहिए, बी ऑप्शन है जो भील जनजाति है जो सही जवाब हो जाएगा, जो कि महाराणा प्रताप के साथ आजीवन खड़ी रही थी और है जो महाराणा प्रताप के सेनापति से लेकर छोटे से छोटे सैनिक तक है जो भील जनजाति से ही थे योद्धा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिरासी नंबर क्वेश्चन है, जयपुर के जंतर मंतर में कितने खगोलीय उपकरण है? जयपुर के जंतर मंतर में कितने खगोलीय उपकरण दोस्तों? बिल्कुल 19 है, सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। राजस्थान में कितने कृषि विश्वविद्यालय दोस्तों? बिल्कुल डी ऑप्शन सही जवाब है, 5 कृषि विश्वविद्यालय है, तो इसका सही जवाब है जो डी ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पर 85 नंबर क्वेश्चन पर है कि राजस्थान में जैतून के तेल की खेती के लिए तकनीकी रूप से संभव और व्यवहारिक अध्ययन किसके सहयोग से किया गया? तो दोस्तों इसमें देश का नाम बताना है आपको और सी ऑप्शन सी जवाब हो जाएगा, इजराइल के सहयोग से है जो अध्ययन और व्यवहारिक संभव के संभव हुई और तकनीकी रूप से संभव और व्यवहारिक अध्ययन है जो इनके सहयोग से हुआ, जो कि इजराइल सही आंसर हो जाएगा। गौवंश पशुओं में नागौरी नस्ल का मुख्यतः किस लिए उपयोग किया जाता है? दोस्तों सही जवाब है जो क्या हो जाएगा इसका, बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा। सभी प्रयोजन नस्ल, दुधारू नस्ल, प्रारूप नस्ल या दोहरा प्रयोजन नस्ल, सभी इस आंसर है जो सही उत्तर सभी है जो सही है, मतलब सभी प्रयोजन नस्ल है जो इसका सही आंसर है। 87 का सही क्या हो जाएगा? आप क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़े दोस्तों। सूखा से लड़ने और जल प्रबंधन को सुधारने के लिए सरकार माही, चंबल, लूनी, सुकड़ी और पश्चिम बनास घाटी के अतिरिक्त जल का संबल करना चाहती है, किस कार्य प्रणाली का अनुसरण किया जाएगा?
इसका है जो सही जवाब है जो दोस्तों हो जाएगा बी ऑप्शन, चारा चार पानी अवधारणा है जो बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों इसमें है जो आप स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता नहीं है, आपको है जो मैं बता रहा हूँ टेलीग्राम पर आपको इसका है जो मिल जाएगा पीडीएफ वहाँ से, और पूरे प्रश्न पत्र का पीडीएफ भी देने की कोशिश करूँगा 2019 का और 2018, 2019 से बैक 2008 तक का, ठीक है। तो आप जो टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर दीजिएगा और बने रहे अपने चैनल के साथ भी, ताकि आपकी है जो ये बीएसटीसी और पीटीटी की 100% है जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के आधार पर आपकी तैयारी हो जाएगी। चलिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? विकल्पों में से निम्न विकल्पों में से सर्वाधिक जल संरक्षण की क्षमता किस बांध में है? यहाँ पर है जो बांध है जो कौन सा अच्छा बांध है, अधिक क्षमता वाला बांध है जो डी ऑप्शन है, राणा सागर, राणा प्रताप सागर बांध है जो डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का नाभिकीय बिजली संयंत्र कहाँ स्थित है? राजस्थान का नाभिकीय बिजली संयंत्र कहाँ स्थित है दोस्तों? इसका है जो सही जवाब बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा। बिजली संयंत्र है जो बी ऑप्शन रावतभाटा। और ये रावतभाटा कहाँ पर है दोस्तों? रावतभाटा है जो किस जिले के अंदर है? चित्तौड़गढ़ में, ठीक है, आपको याद रखना चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान में कितने व्यावसायिक हवाई अड्डे हैं? जो व्यावसायिक हवाई अड्डे हैं वो कितने हैं कुल राजस्थान के अंदर? तो दोस्तों ए ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा आपका, छः है कुल, ठीक है, छः है जो व्यावसायिक हवाई अड्डे हैं। 91 का क्या हो जाएगा दोस्तों सही जवाब? कच्चे तेल का सर्वाधिक उत्पादन कौन से क्षेत्र में होता है? तो यहाँ पर है जो मंगला कुआ है, जो मंगला कुआ है, कच्चे तेल का सर्वाधिक उत्पादन कौन से क्षेत्र में होता है? मंगला में होता है। मंगला कहाँ पर है? ये बाड़मेर में। नेक्स्ट है प्रसिद्ध कोटा पत्थर किस प्रकार की सामग्री है? कोटा पत्थर है जो किस प्रकार की सामग्री दोस्तों? चूना पत्थर की सामग्री है। सी ऑप्शन सही जवाब हो जाए। कोटा पत्थर जो है ये चूना पत्थर की सामग्री मानी जाती है। नेक्स्ट है मोती भारत किस जिले की पारस्परिक कढ़ाई का नाम है? पारस्परिक कढ़ाई का नाम जो है वो मोती भारत है और किस जिले की है? तो दोस्तों इसका सही जो आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा, जालोर जिले की, ठीक है। हाँ, तो इस प्रकार आपको है जो सभी याद रखने हैं क्वेश्चन आंसर। किसी भी ये है जो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, इसमें से एक भी क्वेश्चन आ गया तो आपके लिए जो BSTC exam या पीटीटी एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आ जाए तो आपके लिए अच्छी है जो बात रहेगी। नेक्स्ट है luxury train palace on wheels. क्या है लग्जरी ट्रेन जो कि पैलेस ऑन व्हील्स, ध्यानपूर्वक पढ़े प्रश्न को, राजस्थान के महत्वपूर्ण पर्यटन गंतव्य स्थलों तक ले जाती है। संपूर्ण यात्रा पूरी करने में कितने दिन लग जाते हैं? तो दोस्तों इसका है जो सही जवाब है जो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर है जो सात दिन लगेंगे। बी ऑप्शन सही है। पैलेस ऑन व्हील्स एक चक्कर सात दिन में पूरा हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, भारत की सबसे बड़ी खारी झील सांभर साल्ट लेक को कितने नदियां कितनी नदियां इनको पोषित करती है? तो दोस्तों ए ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर पांच नदियां, जिसका नाम है कौन सी? मेंथा, सामोद, पेंडा, रूपनगढ़ और खारी। ये पांचों नदियां हैं जो कौन कौन सी एक बार देखिए, मेंदा, सामोद, पेंडा, रूपनगढ़ एवं खारी। और ये सामोद नदी भी है और सामोद महल भी है। सामोद महल कहाँ पर है दोस्तों? जयपुर में। और सामोद यह जो नदी है ये भी जयपुर में ही स्थित है। खारा बनने के पहले किस स्थान तक लूणी नदी के जल का स्वाद मीठा रहता है? दोस्तों ये जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम से पूछा गया है और आपका इसका सही जवाब जो हो जाएगा बालोतरा। ठीक है, बालोतरा है जो बालोतरा के बाद है जो ये नदी है जो खारी बन जाती है। खारा बनने के पहले खारी कब बनती है? ये बालोतरा। बालोतरा के बाद लूणी नदी का जल खारा हो जाता है। लूणी नदी का जल है जो खारा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारवाड़ क्षेत्र का किस नस्ल का घोड़ा दुर्लभ जाति का है? मारवाड़ क्षेत्र का किस नस्ल का जो घोड़ा है वो दुर्लभ जाति का होता है? तो इसका ऑप्शन है जो दोस्तों सी ऑप्शन हो जाएगा, मालानी घोड़ा है जो दुर्लभ जाति का माना जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? 2018 के शीतकाल में वायु गुणवत्ता सूचकांक में राजस्थान के किस शहर का स्थान सबसे निम्न था? इसका सही आंसर है जो क्या हो जाएगा, ये है ऑप्शन यहाँ पर है जो सही आंसर क्या हो जाएगा, 2018 के शीतकाल में वायु गुणवत्ता सूचकांक में राजस्थान के किस शहर का स्थान सबसे निम्न था? तो इसमें है जो सही जवाब आपको देना है इसका बिल्कुल सही जो आंसर है बी ऑप्शन है, जोधपुर है जो सही उत्तर है इसका। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों, राजस्थान के किस ऊष्मीय थर्मल विद्युत संयंत्र में बिजली मंत्रालय भारत सरकार से मेगावी उत्पादकता पुरस्कार उन्नीस सौ बारह तेरह से प्रत्येक वर्ष प्राप्त किया है? तो दोस्तों इसका आंसर है जो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। Kota super thermal power station है जो जिन्होंने उन्नीस सौ बारह तेरह से प्रत्येक वर्ष है जो प्राप्त किया है उत्पादकता पुरस्कार। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन rajasthan gk के इतने ही मोस्ट इंपोर्टेंट जो प्रश्न है जो पूछे गए हैं प्रश्न पत्र में। अरावली पर्वत श्रेणी जो माउंट आबू के पास स्थित है उसके उच्चतम शिखर गुरु शिखर की कुल लंबाई जो है वो कितनी है दोस्तों? बिल्कुल जो ऊंचाई में मीटर के अंदर पूछा जाए तो 1722 मीटर है, कहीं आपको मिलेगी 1700, कहीं पर आपको 1727 भी मिल सकती है। तो दोस्तों ये जो ये करेक्ट है जो वो है 1722, ठीक है। और उसके ऊपर है जो छतरी बनी हुई है उसको गिना कर है जो 1727 है जो मानते हैं, लेकिन है जो चोटी की जो ऊंचाई है कुल वो 1722 ही है और परफेक्ट आंसर भी यही है। और यदि फीट में पूछा जाए तो दोस्तों 5740 फीट है जो सही आंसर हो जाता है।
तो इसका है जो सही आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, छप्पन सौ से सत्तावन सौ फीट। तो दोस्तों ये है जो एवरेज के हिसाब से पूछा गया है संभवतः, लेकिन ये जो परफेक्ट जो है वो सत्तावन सौ चालीस फीट है जो इसकी ऊंचाई है। और यदि मीटर की बात करें तो सत्रह सौ बाईस मीटर है। ठीक है, तो इस प्रकार दोस्तों सारे है जो क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं अपने पचास मोस्ट इंपोर्टेंट जो थे पिछली BSTC exam में पूछे गए थे दो हज़ार उन्नीस में। और आपको यदि क्विज पसंद आई हो, ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें इस, इस वीडियो को, ताकि वे भी देखेंगे कि पिछले दो हज़ार नौ का जो पेपर था जीके का वो कैसा था। ठीक है, तो दोस्तों भाग संख्या ब जो जीके है वो अपन ने कर लिया है कंप्लीट दो हज़ार उन्नीस का। और आपसे थोड़ी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, उसके बाद बेल प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको जब भी हम यहाँ से वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों अब इसके बाद है जो अपन दो हज़ार अठारह की पढ़ेंगे, दो हज़ार अठारह में जो बीएसटीसी का एग्ज़ाम हुआ था उसके जीके है जो पढ़ेंगे। ठीक है, तब तक के लिए तैयार हो जाएं और इसे है जो इस प्रश्न को ज़रूर से रट लीजिएगा। धन्यवाद।